हर्याना के मुक्यमंत्री नायव सिंग सेनी द्वारा सर्पंचों को पावर देने के अलावा की गई कई अन्य गोशनाओं से सर्पंचों के चहरे पर रोनक आ गई है सीम द्वारा की गई गोशना के बाद प्रदेश भर में सर्पंच खुशी मना रहे हैं और इसे बीच अंबाला शहर विधान सबा के सेंकडो सर्पंच अपनी खुशी जाहिर करने के लिए आज हर्याना के परिवहन राज्यमंत्री असीम गयल की निवास पर पहुँचे जहां सर्पंचों ने ढोल बजा करवा एक दूसरे को मिठाईयां खिला कर खुशी का इजहार किया इस दोरान परिवहन राज्यमंत्री असीम गयल ने भी सर्पंचों को मिठाई खिला कर बधाई दी सर्पंचों के साथ बाच्चीत करते हुए परिवहन मंत्री असीम गयल ने कहा कि अब सभी सर्पंच गाउं में और तेजी के साथ विकास करवा सकेंगे इस दोरान पत्रकारों से बाचीत करते हुए परिवहन राज्य मंत्री असीम गोयल ने कहा कि सीम नायब सिंग सेनी ने सर्पंचों की बड़ी मांग पूरी किये उन्होंने कहा कि सर्पंचों को कहीं ना कहीं ये मحسوس हो रहा था कि उनकी पावर को छीन लिया जा रहा है और काम नहीं करने दिया जा रहा सर्पंचों को अगर कोई काम करवाना होता था तो उसकी प्रक्रिया चटिल थी लेकिन सीम नायब सिंग सेनी ने जल कल्यान के लिए बड़ी घोशना की है जो है चोटे सर के उपर बड़ा इनको तंग कर रहे थे एक टेंटर के लिए गुमना पड़ता था बड़ा जटिल प्रक्रिया थी लेकिन अभी मान्य मुख्यमंत्री जी ने एक आदेश देते हुए लोग कल्यान कारी फैसला लेते हुए 21 लाख रुपे की गोशना जो हमारे सबी सर्पन साथियों के लिए कि अपने मिना टेंटर के और उनकी मिट्टी का जो मसला था उनके मान्त दे का जो मामला था उनकी और एसी आर जो है ग्राम सच्चिव की लिए देने की पावर परिवहन मंतरी असीम गोल के आवाज पर पहुँचे, سरपंचों ने बताया कि सरकार ने उनकी मांग पर गहुर किया है। इसलिए आज वो मंत्री असीम गोयल के निवास पर पहुंचे और आफ़ार व्यक्त किया तो कोई भी प्रोग्राम हो सरकारी उसके लिए भी जो 30 जार का कियाया है शरपखायों को मंत्री जी सब्धार को करते हैं